Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, 11 नवंबर 2020 को केरला स्टेट की फीस रेगुलेटरी अथॉरिटी ने फीस स्ट्रक्चर जारी किया था। उसमें फीस 6,50,000 से 7,50,000 के बीच थी। इसके बाद कॉलेजेस ने हाई कोर्ट से अप्रोच की थी। हाई कोर्ट ने कहा था कि स्टूडेंट को मैक्सिमम फीस के बारे में इंटीमेट करें। तो 16 नवंबर 2020 को 11 लाख से 22 लाख के बीच 9 कॉलेजों की फीस डिस्प्ले की गई थी KEM की वेबसाइट पर। लेकिन केरला ने अभी Revised fee structure फिर से डाला है, उसमें सभी कॉलेजों की फीस Revised लिखा हुआ है इस नोटिस में, तो आप ये देख सकते हैं इसमें कौन कौन सी कॉलेज की कितनी फीस है, मैं यहाँ आपको बता देता हूँ। इसमें DR Somervell की 12 लाख रुपए, KMCT की 12 लाख रुपए, इसके बाद माउंट जियोन की 15 लाख रुपए, अल हजर की 15,41,680 रुपये, अजीजिया की 20,70,000 रुपये, MES की 10,48,000 रुपये, आमला की 7,65,000 रुपये, जुबली मिशन की 7,65,000 रुपये, मलंकारा की 7,65,000, पुष्पगिरी की 7,65,000, श्री नारायणा की 15,65,000, PK दास की 16 लाख। पहले यहाँ 22 लाख दिखाई गई थी, अभी इसमें Revised करके 16 लाख दिखाया है। करुणा मेडिकल कॉलेज की 16 लाख दिखाई है, त्रिवेंकोर मेडिकल कॉलेज की 11 लाख और इसके बाद में मालाबार की 12,37,000 और श्री गोकुलम की 12,65,000, DM Wayanad की 15 लाख और बेलीवर्स की 11,50,000 फीस दिखाई गई है यहाँ की। ये जो नोटिफिकेशन है ये हाई कोर्ट के 13 तारीख के ऑर्डर के कंप्लाइंस में डाला गया है। अभी ये जो फीस है ये इसकी वेबसाइट पर आप चेक कर सकते हैं, KEAM की वेबसाइट पर आप जाकर के चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जानकारी थी केरला स्टेट की फीस के बारे में। अभी इन्होंने जो ऑप्शन एंट्री है वो 20 नवंबर तक, सॉरी 19 नवंबर तक एक्सटेंड किया है और 20 नवंबर को रिजल्ट आने की संभावना है। तो ये जानकारी थी केरला स्टेट के बारे में। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।